तो क्या हाल चाल है दोस्तों आपके। आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आपका यदि Mobile ka storage बहुत जल्दी full हो जाता है और आप उससे परेशान हो चुके हैं तो इस video को पूरी देख लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों इस video के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने phone ka storage कैसे खाली कर सकते हैं दोस्तों, और वो भी बिना डिलीट किए। आपको कुछ भी डिलीट नहीं करना पड़ेगा और आप अपने phone ka storage खाली कर पाएंगे। लेकिन video को ध्यान से देखेंगे तब। आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिएगा। ये काम आपको ज़रूर करना है क्योंकि ऐसी नई नई ट्रिक्स आपके लिए मैं लाता रहूँगा। और दोस्तों video पसंद आ जाए तो लाइक करके कमेंट बॉक्स में आप अपना नाम लिख दीजिएगा। आपका नाम लिखने में भी आपको क्या प्रॉब्लम है, कुछ प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। अब दोस्तों आपको आपके फ़ोन की सेटिंग्स में चले जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद में दोस्तों आप देखेंगे आपके फ़ोन में एक सिस्टम का ऑप्शन दिखता है, लेकिन सबसे पहले इस पर क्लिक करने से पहले आपको अबाउट डिवाइस पे चले जाना है। यहाँ पे जाने के बाद में दोस्तों अब आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा दोस्तों। अब वो ऑप्शन क्या है दोस्तों वो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आप देखिए आपको वर्जन का ऑप्शन दिखेगा, इस वर्जन पे क्लिक करना है। यहाँ पे बिल्ड नंबर आपको दिखाई देंगे, इस पर 7 बार आप प्रेस कर दीजिएगा इस तरीके से, तो आपको डेवलपर ऑप्शन मिल जाएगा। अब दोस्तों डेवलपर ऑप्शन मिल जाएगा। अब ये कहाँ मिलता है डेवलपर ऑप्शन आपको? ये फीचर दोस्तों आपके सिस्टम सेटिंग्स में आपको मिलेगा। तो आपको यहाँ पे सिस्टम सेटिंग्स पे क्लिक करना है, आपको यहाँ पे नीचे जाना है। नीचे आप देखेंगे तो आपको डेवलपर ऑप्शंस का यहाँ फीचर है ये मिल जाएगा, आप इस पर क्लिक कर दीजिएगा। अब दोस्तों नीचे आप जाइएगा, आपको नीचे ही नीचे चले जाना है। अब आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना होगा दोस्तों, आपके फ़ोन में एक ऑप्शन दिखेगा। अब दोस्तों आपको बता दूं कि आपके फ़ोन में दोस्तों आप जितने भी ऐप डाउनलोड करते हैं ना, वो सारे ऐप आपके फ़ोन का जो इंटरनल storage है उसमें डाउनलोड होते हैं, उसमें इंस्टॉल होते हैं दोस्तों ये सब। लेकिन आपको क्या करना है, अब आपको पता है कि कुछ ऐप एक एक जी बी के भी होते हैं, पाँच सौ एम बी के होते हैं, दस एम बी के होते हैं, यहाँ पर एक एम बी के भी होते हैं, सौ एम बी के, दो सौ एम बी के होते हैं। लेकिन आपको क्या करना है, यहाँ पर आप देखिए ऊपर एक ऑप्शन दिख रहा होगा, force allow apps on external. तो दोस्तों यहाँ पर जो आपके फ़ोन में एक्सटर्नल एसडी कार्ड होगा उसमें ये ऐप डाउनलोड हुआ करेंगे दोस्तों। तो आपको इसको ऑन कर देना है, बस सिंपल सा ये काम करना है, इसको ऑन कर दीजिएगा। अब दोस्तों आपके फ़ोन में storage से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। आपके फ़ोन में बताता होगा ना दोस्तों, वहाँ पे रनिंग storage लो कुछ ऐसे बताता है दोस्तों, तो बार-बार नोटिफिकेशन आता रहता है और वो नोटिफिकेशन बार में ही आपको दिखाई देता है। तो आपको अब storage की कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, आपको इसको ऑन कर देना है। अब दोस्तों आपको जाना है प्ले स्टोर पे, तो हम प्ले स्टोर पे जाएंगे। ऊपर आपको आपकी प्रोफाइल पे क्लिक करना है। यहाँ पर आप देखिए आपको ये ऑप्शन दिखाई देगा मैनेज ऐप्स एंड डिवाइस, इस पर आपको क्लिक कर देना है। ऊपर आप देखिए यहाँ पर मैनेज का ऑप्शन दिखेगा, आप इस पर क्लिक कर दीजिएगा। अब यहाँ पर आप देखेंगे तो इंस्टॉल्ड का ऑप्शन दिखेगा, आप इस पर क्लिक कीजिएगा। नीचे not installed पे आपको क्लिक कर देना है। अब दोस्तों आप देखिए यहाँ पर आप देखिए दोस्तों आपके फ़ोन में ये जो storage है वो दोस्तों बहुत भरा हुआ है। अब यहाँ पे ये ऐप देखिए, ये आपके फ़ोन में इंस्टॉल नहीं है, फिर भी यहाँ पे स्पेस घेरे हुए हैं, आपके फ़ोन में स्पेस कंज्यूम कर रहे हैं दोस्तों। तो आपको क्या करना है, इन ऐप्स को आपको आपके फ़ोन से डिलीट कर देना है, ठीक है। तो आप जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर एक ऐप, यहाँ पर आप जैसे कि ये ऐप ले लीजिए, बारह एम बी का ऐप है। अब ये आपके फ़ोन में है भी नहीं और आप बारह एम बी भी ये आपके फ़ोन में कंज्यूम करके रखा हुआ है। तो आपको इसको डिलीट करना है, तो इस पर क्लिक कीजिए। ऊपर आपको यहाँ पे ये डिलीट का साइन दिखेगा ऊपर कोने में, इस पर क्लिक कर देना है और रिमूव पे क्लिक कर दीजिए। अब दोस्तों बारह एम बी आपके फ़ोन में से यहाँ पे खाली हो चुकी है दोस्तों, बारह एम बी का storage बढ़ चुका है आपके फ़ोन में। तो इस तरीके से आप storage बढ़ा पाएंगे दोस्तों। ये ट्रिक्स है, बहुत छोटी-छोटी ट्रिक्स है, लेकिन बहुत काम की है दोस्तों। आप एक बार इनको करके देखिएगा। अब ये तो वो ऐप है दोस्तों जो आपके फ़ोन में इंस्टॉल्ड भी नहीं है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। इंस्टॉल्ड ऐप पता है कौन-कौन से, यहाँ पे नॉट इंस्टॉल्ड लिखा हुआ है ना, इस पर क्लिक करना, नीचे इंस्टॉल्ड ऐप पे क्लिक करना। अब ये ऐप इंस्टॉल्ड है दोस्तों। अब इंस्टाग्राम two point six G B यहाँ पे, अ, storage कंज्यूम करके रखा हुआ है। इसके अलावा यहाँ पे आप देखेंगे तो वीडियो, अ, एडिटर ये eight point five G B storage consume करके रखा हुआ है। लेकिन ये ऐप हमारे काम के हैं, तो इनको हम डिलीट नहीं करेंगे। आपको केवल यहाँ पे नॉट इंस्टॉल्ड ऐप को सबको डिलीट कर देना है। और आपके फ़ोन में आप देखिएगा ज़्यादा भी नहीं तो सौ दो सौ ऐप तो आपको मिलेंगे जो इंस्टॉल्ड नहीं है, जिनको हमने इंस्टॉल नहीं कर रखा। लेकिन दोस्तों ये पाँच छः जी बी, अ, का जो storage है ये नॉट इंस्टॉल्ड ऐप ही आपके फ़ोन में कंज्यूम करके रखे हुए हैं, तो इनको सबको डिलीट कर दीजिएगा, कोई काम के नहीं है दोस्तों ये। तो आपको वीडियो कैसी लगी, ये जानकारी आपको समझ में आई या नहीं आई, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और यदि आप और कुछ समझना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा। लेकिन प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, अभी प्रेस कर दीजिए सब्सक्राइब के बटन पर। Thank you.